सूर देव उर्जा के केंद्र बिंदु माने जाते हैं। योतिश में सूर का विशेश महत्त होता है। सूर देव को परत्यक्ष देवता और सभी ग्रहों का राजा माना गया है। वैदिक योतिश शास्त के अंसार जब भी सूर एक राशी को छोड़ कर किसी दूसरी राशी में गोचर करते हैं तो इसका प्रभाव कई राशियों पर होता है। 16 नवंबर को सूर मंगल ग्रह की राशी व्रिश्चिक राशी में प्रवेश करने जा रहे हैं जहां ये 16 दिसंबर तक रहेंगी। सूर देव को सिंग राशी का स्वामित तो प्राप्त है जिन जातकों की कुंजली में सूर अच्छे भाव में रहते हैं वे सदय व्यक्ति को मान सम्मान और शुबफल प्रदान करते हैं। आए जानते हैं सूर के रिष्चिक राशी में प्रवेश करने पर किन चार राशी के जातकों को सबसे जादा शुबफल प्रदान करने वाले हैं। मिथुन राशी के जातकों के लिए 16 नुवंबर से लेकर 16 दिसंबर का समय बहुत ही अच्छा रहने वाला होगा। शत्र भाव में गोचर करते हुए सूर का प्रभाव आपके लिए किसी वर्दान से कम नहीं है। मिथुन राश के जो जातक नौकरी पेशा हैं उनके लिए ये एक महीना बहुत ही शुब और तरक्की दिलाने वाला रहेगा। एक महीने के दौरान में धुन राश के जातक अगर कोई नया काम शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं तो परिणाम अच्छे मिलेंगे। व्यपार के लिए ये राशी परिवर्दन अच्छा रहेगा। मान सम्मान और यश्में पहले की तरह कामयाबी मिलेगी। कन्या राश के जातकों के लिए सूर का विष्टिक राश में आना धन लाब के मौके दिलाएगा। नई नौकरी के पाने की संभावना इस एक महीने में सबसे जादा रहेगी। इस राश के जातकों पर मान लक्षमी की विशेश क्रिपा रहेगी। नया कार का शुभारंग भी हो सकता है, भौतिक सुखों में बढ़ोत्री के संकेत हैं धनुराश के जातकों के लिए आने वाले 30 दिन बहुत ही लाव प्रदान करने वाले साबित होंगे रुके हुए काम पूरे होंगे और जो कार इस समय चालू है उसमें और भी तेजी आने की संभावना है परिवार के सदस्यों का आपको भरपूर साथ मिलेगा कहीं से अचानक धनलाब मिलने से आपकी आर्थी किस्तिती में सुधार होने के संकेत हैं अब अंती में बात मकर राशी की मकर राशी वालों के लिए सूर का 16 नवंबर से विष्चिक राशी में परिवर्तन कई तरह के शुबसमाचार लेकर आएगा राशी से एकादश लाब भाव में गोचर करते हुए सूर का प्रभाव बहतरीन सफलता दिलाएगा आए के साधन और मजबूत होगे दिया गया धन भी वापस मिलने की उम्मीद है परिवार के वरिष्ट सजस्यों तथा भाईयों से सहयोग मिलेगा कारशेत्र में भी मान सम्मान की वृत्धी होगी वीडियो डेस्क अमरुजाला डॉट कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें